एक बार आफरीका के अंदर रहने वाले एक किसान के मन में एक ख्याल आया कि हम बच्पन से सुनते है कि आफरीका के अंदर बड़ी-बड़ी हीरे की ख़़ाने थी छोटी-बोटी तो बहुत है लेकिन मुझे सबसे बड़ी-बड़ी हीरे की ख़दान आफरीका के ढूणने है और उसके लिए मुझे जो करना पड़े जहां जाना पड़े जहां भागना पड़े मेरा जीवन लगा देना पड़े लेकिन मेरे जीवन का एक गोल है कि आफ्रीका के अंदर सबसे बड़ी जो हीरे की खदान है, उसे मुझे ढूणनी है, उसके ओपर मुझे सर्च करना है, संसोधन करना है, आफ्रीका के अंदर रहने वाले किसान के मन में ये विचारा है, उसके पास एक खेत था, अब जब आदमी के मन में धुन सवार हो जाती उसने वो खेत को बेच दिया और जितनी संपत्ती इकटी हुई सभी लेकर के निकल पड़ा अलग-अलग सहरों में, अलग-अलग गाओं में, अलग-अलग जगहों पे जंगलों में, अलग-अलग जगहों पे जाकर के खोजने लगा, रिसर्च करने लगा, संसोजन करने लगा कि कहां पर मुझे सबसे बड़ी हीरे की खदान मिल जाए और मुझे ये चाहिए कि सबसे बड़ी हीरे की खदान कहां पर मुझे डून निकालना है मेरे जिवन का एलक्स है को जाता है अंच présentा ऐसेों कछ प्राप्तन हो और जब इच्छाय पुरी नहीं होती है तो अध्यानी आद्म परेसान हो जाता है दुखी हो जाता है तरस्त हो जाता है और कर एक चिंटा में इस्टा में आ अब खेत जो किसान को बेचा था वो किसान वहाँ पे खेती कर रहा है अब खेती करते करते खेत के बीच में से एक छोटी सी नदी निकल रहे थी अब एक दिन उसने देखा कि नदी में कुछ चमक रहा है अब किसान था उसके पास कोई ज्ञान कोई नौलेज तो था नहीं कि क्या चीज है कौन सी चीज है उसकी सकती क्या हो सकती है उसकी ताकात क्या हो सकती है कौन सा मट्रियल है उसको पता तो था नहीं लेकिन उसको ये लगा करके ऑचानक से उसका मित्र बित्र ने देखा और देखते ही चक्की त कर दो दो किया तब सकने नदी दो को ऐसे चरहा पांस था हीतो पर फेस्स पांसे चा पता नहीं हैं क्या है क्या है पांसे मिल गया पत्फर चमख़ार था चमकदार ता इसलिए में उसको लेकर किया और ले जाकर के सोपिस में लगा दिया उसने का चल खेत में चलता है कि फेत में गये कि नदी में ठोड़ा रिसर्च किया थोड़ा छुझडा को कि दो-बांच-दस पथर मिल गए उसने कहा कि मैं इसको सहर में ले करके जाता हूँ उसका जो रिजल्ट आएगा तुझे बताओ रिशर्च करवाया तो पता चला कि ये तो हीरे है और पूरी टीम को लगा करके जब वहां पे पूरा सहसुधन पूरा रिशर्च किया गया तो पता चला कि ये ही खेत के नीचे हीरे की खदान है और इतिहास ये कहता है मैं आपको बताना चाहता हूँ नाम के साथ में इतिहास ये कहता है कि आज तक दुनिया में जितनी भी हीरे की खदान मिली उसमें सबसे बड़ी हीरे की खदान आफरी काम में मिली उसका नाम था Kimberly Diamond Mine वो सबसे बड़ी उसमिके अंदर से 2700 किलो हिरे निकले दुनिया की सबसे बड़ी हिरे की ख़दार वो कहां से निकली जिसके उपर वो किसान रोज खेती करता था और उसको बेच करके वो पूरे आफरीका में घुमा कहीं पर ख़दा नहीं मिली लेकिन मिली कहां से जो उसका खुद का था उसके अंदर से सास्तदार होगंद में यही तो कहते हैं हम यहीं तो बागल बन करते हैं हम यहीं मुर्खदा प्रभी दिन करते हैं हमारे पास जो है उसको निकाल देते हैं उसको बेच देते है और दुनिया भर में भतकते है मुझे ये मिल जाए jus किमबर्ली डाइमंड माइंस की इस्टोरी हं बताती है क्या समझते है जो है भीत्र है जो है हमारे पास है खुद का खेद बेचके पुरे आफरीका में घूम लिया कुछ नहीं मिला लेकिन मिला कहां से अंतत हो खुद के खेत में से का ऐसे ही चार हिरे हमारे पास हमारे जीवन में हम लेकर के बैटे चार अधुद हिरे हमारे जीवन में हम लेकर के बैटे कहा सबसे पहले नंबर में सुख नाम का हिरा हमारे पास हमारे भीत है हम खोशते जगह जगह पे जाकर के मुझे वस्तु से सुख मिले जाए मुझे व्यक्ति से सुख मिले जाए मुझे चीजों से सुख मिले जाए मुझे संपत्ति से सुख मिले जाए मुझे समंदों से सुख मिले जाए हम जगह जगह जाकर के खोशते हैं ढूंटे हैं पूरा जीवन बर्बाद कर देते हैं, सास्तकार भगण कहते हैं, समझ लेना, चार अधवुत हीरे, तेरे भीतर पड़े हुए है, उसके लिए कहीं खोज करने के चर्णत है, सुख नाम का हीरा तेरे अंदर है, तहीं नहीं जाना, उसके लिए कहीं खोजना नहीं, भीतर जाएगा, कि कभी कोशिस नहीं करते हैं, भाई ये जगत में भटगने की कोशिस करते हैं, भाई ये जगत में घूमने की कोशिस करते हैं, और इसलिए मैं आपको कहना चाता हूँ, समझ लेना, हमारे सास्तकार भगण कहते हैं, कि उदाहरन से हम समझें, कि जीवन में जो कुछ है हमार हमारे भीतर है भार कुछ नहीं है कि संती नाम का हीरा हमारे भीतर है कि संती के लिए आज कर लोग इस्टेशन चले जाते हैं कि विजेशों में चले जाते हैं बीच के किनारे चले जाते हैं कि गूमने के चले जाते हैं कि पहारों के बीच में चले जाते हैं कि नदियों के समी जितना भटकेगा उतना तेरा समय बर्बाद होगा उतना तेरा समय भी लेगा तो खोज ले जितनी महिनत करनी है कर लेकिन जो भीतर है ऑगा कर शुख नाम का हीरा हमारे पास से हमारे भीतर पड़ा हुआ है सांती नाम का हीरा हमारे भीतर पड़ा हूँ और कीस ने नमबर में कहा कि आनंद नाम का हीरा हमारे भीतर पड़ा हूँ हर आदमी आनंदित होना चाहता है प्रसंद रहना चाहता है हर आदमी चाहता है कि मैं प्रसंद रहो मेरे जीवन की हर अक्षन, मेरे जीवन की हर मिनिट, मेरे जीवन का हर एक समय प्रसनता के साथ भीते हम भी ये चाते हैं, आप भी ये चाते हैं, मैं कई बार कह चुका हो, कि आनन्द ऐसी चीज है, जो संसार में संसारी जन भी चाते हैं, और सादू भी चाते हैं, कि हमारे जी कि महाराज जी घटनाएं हमें दुखी करती है परिस्टितियां हमें दुखी करती है सामने वाला व्यत्ति हमें दुखी करता है सामने वाला पात्र हमें परेशान करता है हम कई बार गय देते हैं लेकिन सास्तकार भगवन कहते है कि ये मुर्खता है ऐसा कुछ संसार में नहीं होता है दुखी होना के सुखी होना हमारे आत्मे है हमारे भीतर है और हमारे भीतर जाका कर जब हम देखेंगे हमारे भीतर जब चेक करेंगे तो पता चलेगा कि असली आनद हमारे भीतर रहा हुआ है उसे खोजने के लिए कहीं पर जाने के जर्वत लिए कहा सुख नाम का हीरा अंदर है सांती नाम का हीरा अंदर है आनंद नाम का हीरा अंदर है और कहा कि समाधी नाम का हीरा भी तुमारे भीतर है हम वही किसान चैसी मुर्खता जीवन भर करते रहते जो कुछता बेजवाद के निकल पड़े हीरे की खदान कहां मिल जाए अरे तुझे कही जाने की जरूत नहीं है हमारे यह ज्यान सार नाम के गरंध में महा महुपाद्याय आज जब उपाद्य है पद का दिन है तब मैं आपको बताना चाहता हूँ यह सब चीजे इतना ज्यान हमें कौन प्रदान करता है उपाद्याय भगवन्त देते कौन देता है आचारज मुख आगड़े जे यूगराज समान भणे भणावे साधोने बंदोते उपचाहे कहा यह ज्यान की परंपरा को जीवन्त रखने का काम किसने किया उपाद्याय भगवन्त देते उपाद्याय यारी कि अध्यान के हमेशा जो समीप रहे जो पुस्तकों के हमेशा समीप रहे जो ज्यान के हमेशा समिप रहे पढ़ना पढ़ना जिनको हमेशा अच्छा लगता हो जिनके मन में हमेशा यही कामना हो कि मेरे सासन का एक एक सादू साद्वी मेरे सासन का एक एक स्रावक सावी का कैसे पढ़े कैसे तैयार हो उनके जीवन में कैसे सही ज्ञान को प्रात्प कर सके ये जिनके जीवन का लक्स हो उसे क्या कहा जाता है उपाद्याय भगवन और इसलिए हम प्रति दिन नमस्कार महमंत्र के चतुर्थ पद में बोलते है नमो नमो उबचायान उपाद्याय भगवन को में नमस्कार करता हूँ क्योंकि आचार्य भगवन तो सासन की प्रभावना में व्यस्ता होते है सासन की धुराश संभालने में व्यस्ता होते है सासन को सजाने में साचन को आगे बढ़ाने में सासन के लिए क्या करना क्या नहीं करना ये सब चीजों में व्यस्त होते है लेकिन उपाद्य भगवंत का कार्य है सादू सादू जी भगवंत को अध्यान कराना उपाद्य भगवंत का कार्य है कि जीवन में जो भी उनके पास आवे उसको ज्यान प्रदान करना ये उपाद्य भगवंत का गार और इसलिए उपाद्य भगवंत ने हमें सिखाया कि जीवन में भटकों मत इधर उदर मत दोर हम पूरा जीवन ही करते रहते हैं जीवन भागते रहते हैं इधर से उदर, इधर से उदर, इधर से उदर, हम भागते रहते हैं, भटकते रहते हैं, उपाद भगवन कहते हैं के नहीं, तेरे भीतर, ये चार हीरे पड़े हुए हैं, और ऐसा अध्वूत चोथे नंबर का समाधी नामता हीरा भी तेरे भीतर है तेरा मन तय करेगा, कि तू समाधी में रहेगा, कि और समाधी में रहेगा, तू साता में रहेगा, कि और साता में रहेगा, तेरे मन में समाधी बनी रहेगी या नहीं बनी रहेगी, तेरा जीवन सांती पुर्णा तरीके से चलेगा या नहीं चलेगा, तुझे सुख की अनु मुर्खता मत करना उसके पेरों के तले किमबरली डाइमंड माइन दुनिया की सबसे बड़ी हीरे के खदान थी लेकिन और पूरी दुनिया घूमते रहा कि मुझे कहां से मिल जाए कहां से मिल जाए मैं भी आज उपाध्धाय पद के दिन आपको यही बताना चाहता हूँ कि प्रवचन के अद्भुत संगम से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करें गुरू प्रेम मिशन की यूट्यूब चैनल को और ताजा अपडेट के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूले